Welcome back friends with another video Friends, इस वीडियो में मैं आपको Practice Set 6.4 का जो 4 बचे कुछे कोस्टन है Part 2 देने वाला हूँ Practice Set 6.4 का Class 8 का Part 2 देने वाला हूँ Part 1 और इसके पहले के सारे कोस्टन्स या सारी वीडियो आप देखना है तो link description में दे दिया है मैंने आप देखिए और enjoy करिए और friends इस वीडियो को भी आप अंद तक देखिएगा बहुत मज़ेदार questions है इस वीडियो में और friends मैं बताना चाहूँगा कि आप अगर हमारी चैनल पर नए है तो आप इसे subscribe जरूर करें और अगर आपने subscribe किया है तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद तो चलिए शूरू करते है question number fifth तो देखो question number fifth आपके पास ऐसा है ना कि यहाँ पे देखो यह divide में दिया है एक और बात जब दो fraction divide में होता हो तो एक का रेसी प्रोकल लेते हैं तो वह multiply होता तो पहला काम हमें यह करना है दूसरा काम हमें देखो पहला काम वह कड़ी लेते हैं ठीक है पहला काम हम क्या करेंगे हमें यहाँ पर 3x square minus x minus 2 और upon में x square minus 7 x plus 12 और यह multiply होगा कब जब यह ऊपर जाएगा यह देखो यह x square minus 4 को मैं क्या लिख सकता हूँ 2 का square क्यों लिखा अभी आप समझ जाओगे ठीक है 4 को मैं 2 का square लिख दिया और upon में उसे नीचे लिख देता हूँ मैं 3 x square minus 7 x minus 6 अब friends आपको एक बात बता हूँ इसका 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 तीनों का factorization करना है हमें तीनों का तो देखो हम क्या करते हैं कैसे करते हैं ध्यान से देखो यहाँ पे 3 x square minus x minus 2 ठीक है तो यहाँ पे देखो यह 3 2 तो 6 होता है मतलब हमें ऐसा लाना है कि वो 6 हो जाए ठीक है कैसे 6 हो का ध्यान से देखो यह 3x square यह देखो यह क्या है यहाँ पर माइनस एक्स लाना है यानि कि मैं माइनस 3x ले लेता हूं माइनस 3x और फिर प्लस में ले लेता हूं 2x और माइनस 2 अब आप बोलोगे सर आपने ऐसा क्यों किया क्यों कि देखो माइनस 3 टूजा यहाँ पर 6 होगा सुरी यहाँ पर मा से इसमेँ फिर्येटिए तो यहाँ पर च बचा और यहाँ देखो गए दिंट आज सकान देखो 3 It's all nightly time here यहाँ पर दोनों में दो दिख रहा है तो तो मैं बचा अच्छाँ अब देखो ध्याँ से दोनों के पास एक माइनस वन है तो एक्स माइनस वन को अगर मैं कॉमन ले लेता हूं तो यहां पर बचेगा 3x प्लस 2 तो हमारे पास यह मिला हमें यानि कि हम अब यहां से जो है अपना सॉलूशन अगर स्टार्ट करें तो इसकी जगह मैं लिख सकता हूं x-1 और लिखूंगा 3x प्लस 2 अपन ठीक है अपन में और यह सब हमारे पास बाकी है अभी इसको देखो x स्क्वाइर और माइनस 2 के स्क्वाइर के जगह मैं क्या लिख सकता हूं x प्लस 2 और x माइनस 2 यह दो लिख सकता हूं यह a square – b square लिख दिया अब इसका और इसका फेक्ट राचिशन करना अब द्हान से देखो यहां पर हमारे पास है x square minus 7x plus 12 ठीक है अब देखो यह 2L का factorization करना है इस 7 लाना है ठीक है तो कैसे लाएंगे देखो ध्यान से यहाँ पे देखो x square इसे मैं क्या लिख सकता हूँ माइनस 4x माइनस 3x तो 4x और 3x 7x और 4 3s आ 12 माइनस माइनस प्लस भी हो जाएगा ठीक है प्लस अब देखो यार एक बात बताओ इस 12 को मैं ऐसे लिखूंगा 4, 4 multiply by 3 ताकि हमें ना factorization करना असान हो इसका और इसका factor निकालना बताब common निकालना इसमें इसमें दोनों में x है तो मैं x को अगर common लिए तो यहाँ बचाएगा x minus x चला गया तब 4 तो देखो x into x x square minus 4 into x 4x यहाँ देखो दोनों में 3 दिख रहा है 3 को common minus 3 को अगर मैं common ले तो x बचेगा यहाँ plus है मतलब minus minus निकल गया तो minus minus plus होता है 3 निकल गया तो यहाँ बचा 4 अब एक्स minus 4 x minus 4 दोनों में से common लिका लो तो x minus 4 को अगर मैं common निकाला तो यहाँ बचेगा x minus 3 ठीक है तो x minus 4 x minus 3 हम किसकी जगह लिखेंगे इसकी जगह लिखेंगे क्या करना है निकालना है ठीक है तो हाँ ठीक है अब हम इसको भी क्या करते हैं तो यहाँ पर देखो क्या है यह 3 x square minus 7 x minus 6 ठीक है आप ज़रे ध्यान से देखो आप क्या हो जाएगा वह यहाँ पर इसे अगर आफ फैक्टर करोगे तो यह क्या होगा यह देखो 3 6 3 6 माइनस में 18 ह माइनस 18 है अब हम यहाँ पर देखो इससे लिखेंगे 3 x square minus 7 x 18 के product के तरह लिखना है मैं तो इसको मैं ऐसे लिख दूँगा x square minus यहाँ पर 9 था 3 चला गया तो बचा 3 और यहाँ एक्स चला गया तो तो देखो यहाँ पर 3 x 3 x square minus 3 3 जा 9 x ठीक है अब प्लस यहाँ देखो इन दोनों में 2 common है तो मैं 2 को common निकाला तो x-3 बचेगा ठीक है तो दोनों में देखो x-3 हमें common देख रहा है तो यहाँ दोनो x-3 और 3 x plus 2 ठीक है अब देखो आपका कट क्या रहा है भाई 3 x plus 2 3 x plus 2 कट गया उपर देखो क्या बचा उपर बचा x-1 और उसके बाद में multiply उसका multiply होगा किसके साथ x plus 2 के साथ x-2 के साथ ठीक है यह और upon में देखो क्या हुआ x-3 का multiply x-3 तो यह क्या है यह x-3 का whole square और उसका multiply x-4 के साथ तो friends यही हमारा answer है इसी तरह हमें करना था I hope आपको समझ में आओगा आप screenshot ले सकते हैं आप बढ़ते हैं question number 6 तो आप करते हैं question number 6 तो question number 6 भी बहुत easy है करना क्या है हमें इसका factor लेना है यह देखो इसको factorization करना कैसे 4 x square minus 11 x plus 6 तो देखो 4 6 तो 24 होता है मतलब इसको 24 के product में हमें expand करना तो यह 4 x square minus इसको क्या लिख सकता हूं मैं ऐसा लिख सकता हूं 8 x minus 3 x उससे क्या होगा पता है 8 3 तो 24 होता है minus minus plus का भी हो जाएगा और plus 6 है तो 6 को आपको पता है मैं क्या लिखूंगा मैं कमन निकालूंगा तो यह समझ में आयागा कि कैसे निकलता है अब यहां देखो ध्यान से यहां पर इसमें और इन दोनों में हमें common निकालना है ठीक है तो यहां पर देखो अगर मैं 4 x common निकालता हो तो यहां बच्छे का x 4 x 4 x square minus अब यहां पर 4 4 निकल गया multiply में से तो यह ं तो देखो minus 3 x a minus 3 x और minus 3 minus minus plus 3 to the 6 होगा ठीक है तो अब देखो x minus 2 x minus 2 दोनों जगह है तो मैं क्या करूंगा पता है मैं निकालूंगा x minus 2 को common ठीक है तो यहां पर x minus 2 common نिकालूंगा तो यहां बचे Gà 4 x minus 3 बचेगा ठीक है तो उपर मैं क्या लिख दूंगा भाई इसकी जगा मैं लिखूंगा कि x-2 एक ब्रैकेट में लिखूंगा 4x-3 ठीक है अब यार एक और बात देखो ध्यान से ये इसको मैं क्या लिख सकता हूँ ये है 16x square-9 16 किसका square होता है 4 का x के साथ अगर लिख दिया तो 4x square होता है और minus 9 किसका होता है 3 का square यहां देखो a square minus b square बन रहा है मतलब इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ a plus b यानि कि 4x plus 3 और 4x minus 3 ऐसा लिख सकता हूँ ना तो भाई अब बस क्या गरना है उसको ना इसकी जगा वो उठा करके लिख दो तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 4x 4x plus 3 लिख दो और 4x minus 3 तो 4x minus 3 तो देखो आपको नहीं लग रहा है कि यह दोनों कट रहे हैं तो यहां पर देखो यहां पर क्या हो गया x minus 2 upon 4x plus 3 ठीक है तो यही आपका answer इसी तरह करना था बहुत आसान था आप screenshot ले सकते तो आप बढ़ते हैं question number 7 तो friends अब करते हैं question number 7 देखो question number 7 भी उसी तरीके से हमें करना क्या है ध्यान से देखो यह जो है हमें divide में इसको पल्टेंगे तो multiply होगा उसके पहले न हम इस पार्ट को थोड़ा से solve करते हैं यह a cube और 27 इसको मैं ऐसा लिख दूँ a cube minus 27 क्या होता है 3 का cube होता है तो यहाँ पे 3 का cube और upon में यह क्या है यह देखो 5a square minus 16a plus 3 है ठीक है तो friends अब देखो क्या करेंगे यह divide है तो यह multiply होगा कब जब यह उपर जाएगा तो यह देखो यह क्या है इस 25a square को मैं ऐसा लिखता हूँ कि 5a का whole square और minus 1 को 1 का square लिखता हूँ क्यों वन का square भी 1 ही होता है यह 5 का square 25a का square a square और यह देखो क्या है यह है a square plus 3a plus 9 अब देखो friends एक बात बताता हूँ आपको यहाँ पे देखो क्या है यहाँ पे आपके सामने a cube minus b cube है यहाँ पे b cube दिया है ठीक है तो यहाँ पे देखो ध्यान से हम put करेंगे अगर value a minus b तो a की जगा है a है minus b की जगा क्या है 3 है हो गया a square की जगा a square plus a की जगा क्या है a है multiply b की जगा क्या है 3 है okay plus b square की जगा 3 का square तो इसकी जगा क्या हो जागा यह हो जागा a minus 3 और हो जाएगा a square plus a into 3 तो तो हो जाएगा 3a plus 3 का square जो है 9 यानि इसकी जगा मैं वो put करने वाला हूँ तो friends देखो देर किस बात की हम यहाँ पे put कर देते हैं इसके जगा मैं put करूंगा a minus 3 और दूसरे bracket मे a square plus 3 a plus 9 ठीक है upon उसके बाद में multiply फिर उपर यह देखो a square minus b square तो इसकी जगा मैं लिख सकता हूँ 5 a minus 1 और 5 a plus 1 a minus b a plus b a plus b a minus b इसकी जगा हम put कर सकते हैं और नीचे क्या है नीचे a square plus 3 a plus 9 ठीक है अब देखो आप बोलो कि sir इसको क्यों आपने छोड़ दिया भाई इसको बिना factorize की आप लिखोगे तो answer नहीं आएगा तो यह देखो यह हमारे सामने 5 a square minus 16 a plus 3 है ना तो देखो 5 3 हमें 15 लाना है और हमें factor करना है तो देखो आप कैसे factor करोगी कि वो 15 आएगा तो यह 5 a square और यह minus 16 a है ना तो minus 15 a minus 15 a minus a करोगे तो 15 a और a 16 a minus में हो जाएगा और plus 3 अब आप यहां से और यहां से दोनों जगह से common लीजिए तो आप कैसे common लेंगे यह 5 है अगर आप 5 a common लेते हैं तो यहां पर a बचेगा तो 5 a a square minus यहां से 5 चला गया तो 3 बचेगा तो देखो 5 3 जा 15 a तभी हो सकता है यहां पर दोनों में कुछ नहीं common है तो यहां पर minus 1 क अगर common लेते हो आप तो यहां बचेगा 5 a minus 1 ठीक है यह सारी चीज़े मैं आपको 6.1 में common कैसे लेते हैं इस सब सिखा चुका हूँ आप वो वीडियो फिर से भी देख सकते है ठीक है तो इसकी जगह में यह put करने वाला हूँ वह क्या है a minus 3 और 5 a minus 1 अब आप समझ गया हों 5 a minus 1 5 a minus 1 कड़ गया तो क्या बचा 5 a plus 1 और यही आपका answer है बस ऐसे ही करना था आप screenshot ले सकते हैं तो friends अब बढ़ते हैं question number आप करते हैं इस practice set का last question बहुत मज़ेदार है देखो क्या दिया हुआ है यहां पर एक चीज़ आपको twist समझना पड़ेगा यह देखो यह है 1 ठीक minus 2x plus x square मैं बोलू कि यह 1 है square यह minus 2 into यह है 1 into x और plus x square यानि यह है a square यह minus 2 into a into b और plus b square तो अगर a square minus 2 a b plus b square होता है तो उसकी जगा हम क्या लिखते हैं हम लिखते हैं a minus b का whole square तो यह इसकी जगा आप क्या लिखोगे a square यानि यह 1 और फिर b square है यह मतला minus x का whole square है यह तो यानि कि अब हम यहां पर क्या लिखेंगे ध्यान से देखो इसकी जगा हम लिखेंगे 1 minus x multiply by 1 minus sorry 1 minus x ठीक है upon आप देखो यहां पर देखो 1 minus x cube है भाई देखो 1 को 1 cube लि minus x और one plus x plus x square ठीक है multiply ठीक है अब देखो यहाँ पर क्या है आप शसे भी bracket मैं लेखो one plus x plus x is square ठीक है और अपवन में यहाँ पर क्या है इसे भी bracket में one plus x लिख सकते हो देखो अभी आपका simplify हो गा़ आप काट सकते हो बहुत कुछ देखो यहाँ पर one minus x 1-x कर दिया और यह वाला पार्ट देखो यहां से कर दिया 1-x-x-square 1-x-x-square ओपर देखो क्या बचा 1-x और नीचे क्या बचा 1-x बचा 1-x बस यही आपका और इसी तरह करना था आपको समझ में आऊगा आप स्क्रीन शॉट ले सकते हैं अब इस वीडियो में मैं यहीं तक और आपको वीडियो समझना होगा तो आप इसे लाइक जरूर करना और वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद